आज मैं आपको खान भी बनाना सिखा रही हूं यह गुज्रात के एक फेमिस डिश है बहुती सॉप्ट बहुत डलीशियस होती है तो चलिए फेंस देखते हैं इसके रेसिपी आएए खान में पनाने के लिए हमें जो इंग्रीडियन्स चाहिए वह है एक कप बेशन एक कप दही राय साभूत राई लिया मैंने कड़ी पता चौप धन्या पता यह फ्रेश नारे ने जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है यह थोड़ा सा मैंने अधरक लिया है उसको मैंने ग्रेट कर लिया है यह हरी मिर्च है मैंने चौप करके रख लिया है नमक हल्दी और हिंग चाहिए हमें तो यह हमारे आज के इंग्रीडियन्स जो हम खानवी में यूज करने वाले है हम सब जानते खानवी गुजरात का इक फीमस दिश है और य यह तो आज मैं आपको बहुत एजी तरीका बता रही है जिससे आप खानवी बहुत अच्छे से बना पाओगे और जितनी बार बनाओगी वह फ़फेक्ट खानवी में बनके निकलेगा उसका वाद है सर क्या बात है सर क्या बात है यह बात है अरे सर क्या तो दिखिए इस मैं आपको बाओल में मिक्स नहीं करू हुई मैं मिक्सर जार ले रही हूं यह हमारा मिक्सर जार इसमें हम डिरेक डालेंगे यह एक कप बीसन है वो मैं मिक्सर जार में डाल रही हूं यह एक कप दही यह भी मैं मिक्सर जार में डाल रही हूं अब इसमें हम डालेंगे जु हरी मिर्च जो हमने चॉप करके रखे हैं यह भी हम डालेंगे हरी मिर्च का स्पाइस आपके अकोर्डिंग यह डाल सकते हैं लेकिन डालेगा जरूर जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा हुआ हुआ है तो यह हमारे इंगीदियेन्स जो हम इसमेन मीकस कर रहे है अब मैं मिक्सर को चन कर लें अब उपकश लिए इसमें नभी जबुन पड़ेगा अच्छा है थीए गया तो देखिए एक है बसीया है मैंने अच्छे से प्षे लिया को अब हम थोड़ा सभी डालेंगे चुटकी भर हीनच चाहिए हमें जुटकि भर हीम डालेंगे और नमक स्वाथ के अनुसार डालेगे उप अपना टेस्ट के अकॉर्डिंगि कम बेसी कर सकते हैं यह हमारा मिक्स्चर अब इसमें पानी डालेंगे जिसमें कपसे मैंने बेसन और दही लियाई सेम उसी कप से मैं दो कप पानी डालेंगे इसमें ये 1 और ये 2 गोशने जीट में दाल दिया है, अब मैं इसे वापस मिक्स करूँगी मिक्सर में, ठीक है? ये मेरा पेस्ट राधि है, मैं इसे पेस लिए अज़िया है, अब मैं इसे कढ़ाई में डालोगी यह हम लोग डाल लिए हैं कड़ाई में हमें गैस ओन कर देंगे तो इसमें लंग्स पढ़ जाएंगे गुट्लिया पढ़ जाएगी तो हमारे पेस्ट खराब हो जाएगा एक बात और बता दू मैं आपको जब आपकी पेस्ट पे बना रहे हो मिक्सर में आप पेस्ट को चर् हरी मिर्च और अधरुक घ्षाद्रँ कुछ रह गया है तो आप इससे च् Tennessee Nation सकते हो अप च्रां कर यूस कर लो ताकि उसमें जीमें अ और थोड़ा सा अपिया नहीज ज अखिना रहे उस दही मैंने उस किया है वो मैंने मार्केर पाला दही यूज किया है अब घर दही जब यूज करेंगे तो आप एक सबाद का ध्यान रखे कि वह एक तो मीठा ना हो ना ही बहुत खटा हो एक दिन का दही रहेगा तो आपका उसका फ्लेवर बहुत अच्छा है तेस्ट अच्छा एगा मैंने जो बजा इसका महलत है अगर हम इसे छोड़ देंगे तो यह नीचे लग जाएगा बेसे बहुत जल्दी रीचे लग जाएगा इसको पपने में कम से कम 8-10 में लगेंगे और यह हो जाएगा हमारा रड़ी अच्छा है अच्छा है अच्छा है आपको पता है बेसन बहुत जल्दी लग जाता है तो हमें इसे चलाते रहना है और यह साइज इसको हमें क्लीन करते रहना है साथ में ताकि वो यहाँ पे आपको पर लगाना रहे और इसते कंटिनेस में अब चलाते रहना है कि देखे मारा बैटर अकि कितना थीक हो गया है अब देख पा रहे हूंगे और हम इस समय हिद्व ध्यान रखना है कि राड़को छोड़े नहीं और इसे घ्लाते रहे अगर हम छोड़े थोड़ा सबीस क और नीचे अगर लग लिया तब ये बैटर हमारा खराब हो जाएगा और लंज भी ना पड़े इस बाद तभी हमको ध्यार लखना है साइट स्क्रीन करते रहना है हमें देखिए कुख हो रहा है अब यह हम बताएंगे आपको कि अगर हमको चेक करना है कि यह मारा बैटर हुआ है या नहीं हुआ है वह हम कैसे देखेंगे अब इतना थिक हो गया है अब हम देबर चेक करें मैंने प्लेट लिया है और यह बैटर के लिए से छोड़ देती हूं तो दो मिल बाद हम जैक करेंगे उस बैटर को कि हमारा सही से निकल रहा है या नहीं तब तक हम इसे छोड़ेंगे नहीं इसे हम चला पे रहेंगे अगर इसे छोड़ दिया तो यह नीचे लग जाएगा बैटर जाधा गाढ़ा भी नहीं होना अगर जाधा गाढ़ हो जाएगा तो हमारा बैटर फैड़ेगा नहीं और हमारा खांड भी नहीं बलेगा यह अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई है इतना अच्छा लग रहा है इसा बैटर इतम स्मूज लग रहा है मैंने कूँ आप देख पा रहे हो गया जाधा थीक होगा त आप थैजरो जो स्की में बता देगा तो हम पैसे चेक कर ले रहा है एक की हमारी खांड भी डिने है यह पेस्ट हमारी नहीं होँए है यह पेस्थ तोड़ा सवर हमें से च्ला दाना है अभी अब हग ऑना से होगा एब शीक बहु करने से में पता चाल जागा कि हमारा यह भ है रोल नहीं हो रहा है इसका मतलब हमारे को थोड़ा सब और चमाना इंटो मिनट के लिए कि अगर अगर इस प्रोसेस से खान भी बनाएंगे तो आपकी खान भी अच्छी बनेंगी इसी तरीका यह बनाने का और पर्फेक्ट मेजरमेंट के साथ हैं आप इसे कोई भी कटोरी कोई भी कप कोई मेजरमेंट से कर सकते हैं जो भी कटोरी यूज करेंगे या कप यूज करेंगे उसी मेजरमेंट से आप दली देंगे और उसी मेजरमेंट से पानी देंगे अगर एक काटोरी ले रहा तो एक काटोरी में बेसल रहेंगा एक काटोरी गाही आए उसी काटोरी से दू काटोरी पानी हुम फिर एक आपशेकर ले रहे हैं देर्कि छोड़ देरत दिशन जोर गज लिए हुम अब ड्राइर हो टाषीर हो इसे चेक कर ні Vari अब भी काप्यों चला लिए है 2की जोड़ हो गया है है पर इसे प्लेव में वार पर सप्रिट हाग्या इंग में have you अब है मेंए इसे चेक कर लेंगे तूम एम थिरया है लुड़ po हुड़ लाफ secretary अब कि अना करें रो बतुर आतर देख रहा है relate the के धिए अच्छे से रोल हो रहा है अब देख रहे हैं कि अश्र श्या कमा रही है इसको मतला हमारे यह पेस्ट अब इसका मतलब हम गैस बन कर देंगे इसका और इसे अब हम फैलाएंगे तो मैं इसे स्प्रेड करने के लिए यह थाली ले रही हूं मैं इसके पीछे इसे फैलाओं नहीं है आप इसे गैस के इस कंपार्टमेंट पे भी फैला सकते हो कोई भी कंटेनर ने थाली हुआ प्लेट तो यह फैले गानी प्लेट पे अच्छे से अभी अभी जग देंगे मिंटेंगे मिक्सक्र इसमे टालेंगी आएело तो आई से पैलाईए जल्दी जल्दी तो कि अपने लिर नहीं हुड है कि अब कहो एफ एफ सकती है नहोँ मिस जगला कम दिरेछे चाहिए उद्सक्कॉबधिन देखने गषनी एफ इसी तर्रहे, हम भाकी मिक्सर भी फैणा लेगे पनीज के अढ़ बात्य हम्यारा वार ही or Stress 3 topics अमिया है ले जदी जदी करना हैं वरने खमसा दाएंगे पेस्ट में UAK के ओ ओ ऑग्योग्योगry में हो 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 हमारी पेस्ट ढ़ना हो रहा है अपनी तेमे हम चॉंक रेडी कर लेते हैं, तो यह लिए करनाई में तेल डाना है, मैं गैस ओन कर लेगी हूं इसमें हम राइट डालेंगे और गड़ी पता डालेंगे आप चाहें तो इसमें सफेग तिल डान सकते हैं, उससे भी फ्लेवल बहुत अच्छा हाता है, मेरे पास अवेलेबल नहीं है, तो जो है मैं उसी से इसका चॉंक लगा रही हूं तिल करने हम हुआ रहा है हमारा तापै, में इडरीटेट इसमें डाए और गड़ी पता है अगाथ, अगा तो सफे तिल गालेंगे तिल अच्छा लगें रहा है तो फ्लेवल नहीं कि चेपटने लागा है हमारा नहीं थोड़ा यानी और दापी में पर टकदा लेगे जुँआ अब देखिए लेति अब देखिए हमाना थंडा हो गया है अब अब इन से काट लेते हैं पर देले आपको जितना मोटा चाहिए उसी साफ से आप काट सकते हैं आपको जेल बिंच रहे तो रह अच्छा आएगा यह मैंने देखिए शॉपू साय और यह पो तुम कर दीजिए ताकि आपको इसको फूल्ल करने में बितने हैं यह मैंने ट्रिम कर लिया है यह इतने अच्छे से उतर रहा है यह इतने अच्छे से निकल रहा है तो यह मैं हटा दे लिए हूँ कि अपको कर दिखा देंगें कि इतने अच्छा से रोल हो रहा है वाँ कितना शाइनी लग रहा है कि इतना अच्छा लग रहा है यह इसी तरह से आप बनाईए तो आपको बहुत अच्छे से निपल लाएगा यह और मैं यह मैं प्लेन रखूंगी और यह मैंने कट कर दिया है इसमें मैं थोड़ा सा यह नादियल डालूंगी यह खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा और नागिर का फ्रेशनेस जो आएगा अधन्या पत्ता बहुत अच्छा लगता है यह बच्चे कसम नहीं करते हैं कुछ कभी-कभी इसलिए मैंने थोड़ा सा प्लेन रखा है और थोड़ा मैंने स्टफ कर लिया है यह दिखें य कि अच्छा लग रहा है यह अच्छा लग रहा है इसी तरह से यह सारा अभी रोल कर लेती है तो देखें हमारी यह खानवी रेदी है अब हम इस तड़का जो हमारा वह इसमें पूर कर लेगे जोड़े आप अपर नहीं अपना अपर नहीं जल्दी प्रटा पर बनने आप अब अभी भी आपने घर ने वाला हो तब सुभे बना के से रैड़ी करती घर पर रग दीजे और जब आए तो से सर्फ कीजें लगता ही नहीं कि घर में बनाया है इसना टेस्ट एपना इढिएए रिखे एं ए थोड़ा सा लि monthly नाय разр हमें भी सिखा दो इतना अच्छा तरीका है ये बनाने का इतना इजी वे है सब को बहुत जादा पसंद आएगा मैं छोड़ा सा फ्रेश ये धनिया पता है यहां की डेकुरेशन में लूस कर रहे हैं अच्छा लगता है और यह तो यह हमारी खाली रड़ी अब पीज दरूर अगर आपको मेरी रेशिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और जरूर करें कि आपको यह कैसा लगा है और बेल आइकन प्रेस करना न अभूले ताकि आप मेरे निव वीडियो के लिए अपडेट रहें ओके फ्रेंस चाचा बाइबा कर दो कर दो कर दो